ना चीन ना इस्राइल और ना अमेरिका को था जरा भी यकीन भारत उतार देगा काली दस हजार से भी बेहत घातक सिक्रेट वैपन तो रातो रात चीन को पिनाकाना भी दिखा दिया महाविनाशक हतियार ब्रमोस्टू के महाविनाशक अवतार की बाद फुल फॉम में भारत दोस्तो डियाडियों ने एक बार फिर करोड़ों भारतियों को खुश होने का और दुश्मनों को जल करके राक होने का बड़ा मोका दे दिया है हिंदुस्तान ने ऐसा ट्रमकार्ड इजाद कर लिया है जो जंग में दुश्मन का डैथ वारंट होगा वैसे अभी ब्रमोस्टू में जिरकौन की तकनीक वाली ख़बर ने तूफान मचा ही रखा था कि अब एक साथ दो महाविनाशक वैपन्स का नाम सुन करके चीन के कान खड़े हो गए हैं दोस्तो जब से चीन और पाकिस्तान ने फिर से पूँच उठाई है तब से ही भारत ने ऐसी ऐसी मिसाइल रोधी टेकनिक्स को इजाद करने में काम्यावी हासिल कर ली है जो दुनिया के किशे भी कौने से लॉंच हुई मिसाइल को हवा में ही राक कर देंगी साथ ही भारत 500 पीडी के फाइटर जेट से तहल का मचाने के लिए तयार है तो वहीं डायरेक्ट एनरजी वेपन्स की रेंज में भारत एक की बाद एक धमाके कर रहा है भारत का काली 10,000 सिक्रेट हत्यारों की दुनिया का वो बेताज बादशा है जिसकी तकनीक का दिवाना अमेरिका हुआ पड़ा है और दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको काली लेजर वेपन के भी बाप से रूबरू करवाने वाला हूँ जो भारती आसमान से दुश्मन पर एक दो मिसायलों से हमला नहीं करने वाला है बलकि आसमान से मिसायलों की बारिश कर देगा डियाडियो का ये नया प्रोजेक्ट आपके होश उड़ाने वाला है तो वही दोस्तो एक साथ रोकेट की बोचार करने वाला सिस्टम भी आपको दिखाने वाला हूँ जिससे चीन इस कदर खौफ जदा है कि बॉर्डर से उसने अपने नौसे किये पी एचल-3 रोकेट लॉंचर को ही मूव करवा दिया है क्योंकि ये भारत के नए हत्यार के सामने बोना सावित हो रहा है तो चले दोस्तो जानते हैं भारत ने किस ब्रहमास्तर की खोज कर डाली है और ये गुप्थ फोर्स कहां कमान सभाल रही है भारत की गुप्थ फोर्स ने थाम ली बॉर्डर के कमान काली और दुर्गाटू से भी घातक प्रोजेक्ट करेंगे मिसाईलों की बरसाथ दोस्तों डियार्डियो ने जो धमाका किया है उस ट्रम्प कार्ड का अगर भारत ने इस्तिमाल कर दिया तो फिर उसे ब्रम्हांट की कोई ताकत नहीं रोक सकती है एशिया पेसिफिक रिजन में चीन के बढ़ते खत्रे को देखते हुए डियार्डियो एक खास मिसन पर था और अब ये मिशन 100% सफल हो चुका है वैसे दोस्तों अभी इसके बारे में ज्यादा जानकारी सामने नहीं आई है लेकिन दोस्तों इसको लेकर के कुछ खुफिया रिपोर्ट सामने आई हैं जिनमें खुला सा हुआ है कि भारत प्रोजेक्ट वेदा के साथ अब तहल का मचाने को तयार है दोस्तों भारत के DRDO Chief ने इसकी एक हलकी जलक भी दुनिया के सामने पेश कर दी है जिसमें प्रोजेक्ट वेदा का एक Scale Model दिखाई दिया है जिसने पूरी दुनिया का ध्यान अचानक भारत की और मोड दिया है दोस्तो भारत का ड्रीम प्रोजेक्ट वेदा इतना खास और खूपया प्रोजेक्ट है जिसके ख्रमता भारत को दुनिया में एक महाशक्ती बनाने वाली है दरसल दोस्तो प्रोजेक्ट विदा एक मोबाइल सैटलाइट लाउंच वीकल है जिसके पास वास्तों में इतनी ताकत होगी कि ये बेहदी कम वक्त में आस्मान से दुश्मनों पर सैनने सैटलाइट्स की बोचार कर सकता है यानि दोस्तो अगर भारत चाहे तो महज कुछी सेकंड्स में अंतरिक्ष में कई भारती सैटलाइट्स भेज सकता है जिनका इस्तिमाल कई अलग-अलग सैनने ऑपरेशन्स में किया जा सकता है तो दोस्तो भारत का कौन सा दुश्मन इस स्पोर्स का पहला शिकार बनेगा इसकी पूरी तफसील में आपको देने वाला हो हिंदुस्तान के दुश्मनों के खिलाब की गई हमारी मोर्चा बंदी के बारे में आपकी राय क्या कुछ है वो कॉमेंट में लिख करके आप भी बताते रहिए तो दोस्तो समझते हैं कि आखिर भारत इसका इस्तिमाल कैसे करने वाला है तो दरसल दोस्तो सैटलाइट किसी भी देश के लिए सबसे बहतर एसेट होते हैं वहीं इनका इस्तिमाल युध की दौरान इंटेलिजन्स गेदर करने के लिए किया जाता है केवल युध के वक्ती नहीं बलकि सामाने समय भी सैटलाइट्स बेहद बहतरीन जानकारी किसी भी देश को प्रदान करते रहते हैं ऐसे में हर देश दुश्मन की सैटलाइट्स को नुकसान पहुचाने की कोशिश करते हैं ताकि अपने दुश्मन को एक खास तरीके से अंधा कर दिया जाए और आप इन दिनों देखी रहे हैं कि किस तरह से चीन भारत की मिसाइलों को हिट करने के लिए लगातार कोशिश कर रहा है कोई विदेश दुश्मन की सैटलाइट्स को तबा करने के लिए ज्यादा तर एसेट यानि एंटी सैट मिसाइल का इस्तिमाल करता है और दुनिया में केवल गिंती के ही देश हैं जिनके पास ये टेक्नोलोजी मौजूद है उन में से भारत भी एक है और चीन के पास भी एंटी सैटलाइट मिसाइल टेक्नोलोजी मौजूद है यानि कि देखा जाए तो युद्ध के दौरान चीन भारत के सैटलाइट्स पर एक के बाद एक हमले कर सकता है ताकि भारत को इंटेलिजेंस लेने से रोका जा सके लेकिन भारत आप चूंकि इस चीज को समझ चुका है इसलिए भारत ने पहले से ही इसकी तैयारी कर ली है और अगर युद्ध के दौरान चीन भारत के सैटलाइट्स पर हमला करता है तो हम ये मानकर चलते हैं कि भारत के सारे सैटलाइट चीन अपने सैटलाइट मिसायलों के जरी गिरा सकता है वही पर दोस्तों भारत का प्रोजेक्ट वेदा अपनी असली ताकत दिखाएगा वेदा कुछी मिनिटों में LEO यानि लो अर्थ और्बिट में सैटलाइट्स को भेजनी की चमता रखता है यानि कि युद्ध के दौरान अगर भारत के सारे मिलिटरी सैटलाइट्स खत्म होता हैं तो भी भारत कुछी घंटों में अपने सैटलाइट्स को एक बड़ा जखीरा अंत्रिक्ष में खड़ा कर देगा जहां से दुश्मनों पर सैन्नी विशालों की बोचार शुरू हो जाएगी दोस्तों दरसल वेदा अगनी 4 मिसाइल के रोकेट की तरह बनाया गया है यानि कि इसे अगनी 4 मिसाइल की तरज पर ही विक्सित किया जा रहा है जिसकी मारक्षम्ता 3500 किलोमेटर की है वेदा एक मोबाईल सिस्टम होने वाला है यानि कि हमेशा operations के लिए तयार रहेगा इसके साथ ही दोस्तों वेदा का rocket केवल satellite को ही अंतरिक्ष में नहीं छोड़ेगा बलकि और कई तरह की काम करने में भी सक्षम होगा ये अंतरिक्ष में satellite का interception और hard kill से target को तबा करने में भी सक्षम होगा यानि दोस्तों वेदा एक ऐसा rocket होने वाला है जो बस अंतरिक्ष में धेरो सेटलाइट्स को कुछी घंटों में लौज करने की ख्षमता रखेगा बलकि ये दुश्मन के सेटलाइट्स को तबा करने की काबिलित भी रखेगा यानि कि ये काफी versatile सिस्टम होने वाला है यानि दोस्तों चीन भारत को लेकर के लाग कोशिशे कर ले चाहे कितने भी हतियार पैदा कर ले सच्चाई तो ये है कि भारत जिन हतियारों को अपनी तकनीक से तयार कर रहा है वो एक हतियार ही चीन के ज्यादातर हतियारों पर भारी पड़ जाएगा और दोस्तो अब आते हैं दूसरे घातक हतियार पर जिसका नाम है पिनाकार रोकेट सिस्टम दोस्तो पूर्वी लद्दाक से लेकर के अरुनाचल प्रदेश तक भारत ने अपनी रोकेट फोर्स को मैदान में उतार दिया है ये गुप्त फोर्स अपने साथ बेहत घातक हतियारों से लेस है इसके साइलेंट किलर्स चीन की चटनी बनाने के लिए तैनात हो चुके हैं जिनकी भनक तक चीन को नहीं लगेगी और जब मिशन पूरा हो जाएगा तो चीन राक हो चुका होगा चीन की चाती पर भारत ने अपनी रोकेट फोर्स की जाबाज लड़ा के मल्टी बैरल रोकेट लॉंचर पिनाका और इसमर्ज की फोर्ज को तैनात कर दिया है और दोस्तों इनकी काबिलित की अगर हम बात करें तो पिनाका रोकेट लॉंचर स्वदेशी है जिसकी बैटरी में 6 फाइरिंग यूनिट यानि लॉंचर लगे होते हैं एक लॉंचर में 12 चूब होती हैं यानि की एक बैटरी में फुल मिला करके 72 रोकेट होते हैं और केवल 44 सेकंड में ये सारे के सारे रोकेट लॉंच हो जाते हैं लॉंचिंग के तुरंट बाद लॉंचर अपनी लॉकेशन बदलते हैं और फिर दोबारा आर्मड हो जाते हैं फिनाका की मारक शम्ता 38 किलोमेटर है जिसकी रेंज अब 3000 किलोमेटर तक की जा रही है और दोस्तो एक साथ पूरी बैटरी दागने पर दुश्मन के करीब एक वर किलोमेटर का इलाका पूरी तरह से तबाह हो जाता है यानि आसान लफजों में अगर मैं आपको कहूं तो पीना का जब फायर होता है तो महज 44 सेकंड के भीतर ही रोकेट्स और मिसाइलों का ऐसा तूफान आ जाता है जिसमें 38 किलोमेटर से लेकर के 300 किलोमेटर दूर एक किलोमेटर की परीधी में बैठे दुश्मन और उसके तमाम हतियारों का समूल नाश होनाता है बिजली किसी रफ्तार से जब 44 सेकंड के भीतर 72 रोकेट्स फायर होते हैं तो लगता है कि मानो मिसाइलों का सेलाव आ गया हो जो मौत बनकर दुश्मन को अपने साथ बहा ले जाने को आमादा हो पिनाका की ताकत का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि इसमें एक सेकंड में करीब दौर रोकेट्स फायर होती है इसकी यही खुबी है और मारक शमता इसे दुश्मन का काल बनाती है और दोस्तो अब भारत ने इस पिनाक का भी बाप तयार कर लिया है भारत ने पिनाका मारक 3 तयार कर लिया है और इसकी रेंज अब 38 किलोमेटर से बढ़ करके 300 किलोमेटर तक हो चुकी है यह गाइडेड रोकेट वेरियन्ट होगा दोस्तो पिनाका मारक 3 के तुफान का ऐसा खौप मिलने वाला है कि चीन ने अभी ही अपने नाकारा पियेचल 3 नाम के रोकेट लॉंचर को मूव कर दिया है दोस्तो भारत अपनी रोकेट आर्टिलरी को और ज़्यादा मजबूत कर रहा है जो आने वाले वक्त में चीन और पाकिस्तान को चुट्यों में मसलने का माददा रखेगी आप क्या कुछ इस मामले में सोचते हैं कॉमेंट करकी जरूर बताएगे